दोस्तो गैस और असिडिटी की समस्या होना एक आम बात है और ये लगबख सभी को कभी न कभी थोड़ा बहुत होता ही है जब हमें गैस और असिडिटी की समस्या होती है तो हम लग नॉर्मल घरेली उपायों को अपनाते हैं जैसे निम्बू पानी पीते हैं अजवाइन का पानी पीते हैं नमक चीनी का पानी पीते हैं या तुरंथ राहत पानी के लिए ENO पी लेते हैं लेकिन इन सभी उपायों को अपनाने के बाद भी गयस और दूस्परभाव क्या है, इसके डोजेज क्या है, ये कौन सी कमपनी की दवा है, इसके कॉमपोजिशन क्या है, और वीडियो के लाश्ट में इसके प्राइस के बारे में भी जानेंगे. तो दोस्तो वीडियो को प्लीज आप लोग पूरा एंड तक देखेगा, ताकि हर एक चीज आसानी से समझ में आ जाए. उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लें. तो चले उसको हम लोग पोजिशन के बाद करें तो इसके परती 10 ml कॉंटेंज के साथ मेगनिसियम हाइड्रोकसाइड 150 mg, सीमेथिकोन IP50 mg, सोडियम कार्बोक्स मेथायल सेलिलोज 100 mg और ड्राय अलुमुनियम हाइड्रोकसाइड जेल 830 mg होता है. दोस्तो डाइजिन सिरफ औरंज फ्लेवर, मिंट अपने टेस्ट के अनुसार इसका यूज कर सकते हैं और इस सिरफ का यूज सुगर पैसेंड भी आराम से कर सकते हैं क्योंकि ये सुगर फ्री सिरफ होता है. चलिए अब हम लोग डाइजिन सिरफ के फाइदे यानि इसके बैनिफिट्स के बारे में जानते हैं. तो दोस्तो कभी कभी पेट के किसी हिस्से में गेस का जमाव हो जाता है और उस हिस्से से हमें दर्द भी होता है. तो गेस की समस्या और गेस के जमाव के कारण होने वाले दर्द से राहत पाने के लिए डॉक्टर के द्वारे इस सिरफ को दिया जाता है. ये दवा पेट में बनने वाल को कंट्रोल करने के लिए भी इस सिरफ को दे सकते हैं अब हम लोग इसके कुछ साइड इफेक्ट के बारे में जानते हैं कि इसके साइड इफेक्ट क्या क्या हैं तो दोस्तो इसके साइड इफेक्ट है डारिया होना कबज होना और सिर्दर्ध होना इतने सारे इसके साइड इ ज़्यादा है तो इसे तीन टैम भी इस्तिमाल कर सकते हैं दवा पीने से पहले दवा के सिसी को अच्छे से हिला लेना है और यूज करने के बाद दवा के ढखन को अच्छे से टाइट करके लगा देना है साथ ही इसका इस्टोर फ्रीज में नहीं करना है और अब हम लोग डा असानी से समझ में आ गई होगी फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल यह सुझावे तो प्लीज कमेंट सेक्षन में जरूर पूछें हम उसका टाम टू टाम जरूर रिप्ले करेंगे अगर यह वीडियो आप लोग अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल मेडेसिन इंक्वारी एंड हेल्थ टिप्स को सब्सक्राइब कर दे और बैल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्त रहें मस्त रहे फिर मिलते एक नए वीडियो के साथ धन्यवाद